जो आपके गोल्स हैं आप उसको क्लियर करो कि मुझे कौन सा एग्जाम निकालना है। या तो एक दिन में दो कवर करो या एक दिन में एक कवर करो, या तो आपका बैकलॉग बीस दिन में खत्म हो जाएगा या तो आपका बैकलॉग दस दिन में खत्म हो जाएगा। स्क्रीन्स आएंगी at the end of your day, your social media, your entire distraction हमेशा आपके ब्रेक में कभी नहीं आ सकता ये। रिवॉर्ड योरसेल्फ। अगर आप कोई टारगेट अचीव करते हो तो अगर आपने बोला कि मैं जब तक एक मॉक टेस्ट में 60 से ऊपर नंबर नहीं ले आता मैं समोसा नहीं खाऊंगा। Hello everybody, welcome to this particular video which is going to be very important for every aspirant, क्योंकि ये जो क्वेरीज होती हैं ये मुझे हर दूसरे एस्पिरेंट से कभी ना कभी आती ही रहती हैं कि सर हमको नींद बहुत आती है, सर हमको पढ़ाई करते हैं तो थोड़ी देर में खो जाते हैं, सर हम थोड़ी देर बाद पढ़ाई करते करते सो जाते हैं। तो ये जो चीज़ें आपको दिक्कतें हो रही हैं ना इस पूरे वीडियो में, उन्हीं सारी दिक्कतों का मैं सोल्यूशन लेकर आया हूँ। वेरी सिंपल, वेरी इजी, और कुछ स्टेप्स हैं जो कि आप फॉलो करो तो मोस्ट प्रोबेबली आपके उसका सोल्यूशन मिल जाएगा आपको। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं लेकर चलता हूँ तो आपके जो गोल्स हैं वो क्लियर होना बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो आपके गोल्स हैं आप उसको क्लियर करो कि मुझे कौन सा एग्ज़ाम निकालना है, मुझे जुडिशरी निकालना है, मुझे CLAT निकालना है, मुझे क्या करना है। ठीक है, मेरा पर्पस क्या है, मैं पढ़ क्यों रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ आपको ये क्लियर करना है कि उस एग्ज़ाम को निकालने के बाद मैं पर्सनली अपना बता देता हूँ ना, जब मैं पढ़ाई कर रहा होता था किसी भी एग्ज़ाम के लिए, अगर मैं तैयारी कर रहा होता था तो उस टाइम पर मैं ये प्रोज एंड कॉन्स का चार्ट बना लेता था, एक प्रो एक कॉन। यहाँ पर अब मैं लिस्ट डाउन करता जा रहा हूँ, अगर मैंने ये मेहनत करके एग्ज़ाम निकाल लिया तो मेरी लाइफ में क्या चेंज होगा वो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। अगर गलती से मुझसे मेहनत करने के बावजूद ये पेपर नहीं निकला तो मैं क्या क्या खो दूंगा अपनी लाइफ में से, वो यहाँ पर लिखता था मैं। ठीक है, तो ऐसे में इस सिनेरियो में जब आपके गोल्स क्लियर होते हैं और आपकी प्रोज एंड कॉन्स वाली शीट बन जाती है, तब आपको लगता है कि भाई this game is getting very serious, this game is very very serious. जब आपकी ये शीट बन जाएगी तब आपको वो चीज़ रियलाइज होगी। अगला पॉइंट जब मैं देखता हूँ तो आपका जो है एक particular time table, study schedule कह लो, टाइम टेबल कह लो, वो या तो नहीं बना, नहीं बना, या तो फॉलो नहीं हो रहा। फॉलो करवाना is solely on the motivation, नहीं बनाना is on your आलस। ठीक है, यहाँ पर आपको चाहिए मोटिवेशन, कि फॉलो करूंगा, कैसे करूंगा, क्या करूंगा, वो जो आपकी प्रोज एंड कॉन्स वाली शीट बनाई थी वहां से आपका आराम से आ जाएगा मोटिवेशन। अब नहीं बना तो आपके आलस के ऊपर है या फिर आपको बनाना नहीं आता, तो चैनल पर मेरी एक वीडियो उसके ऊपर भी है, टाइम टेबल कैसे बनाया जाए पूरा का पूरा, तो आप वो यहाँ पर देख सकते हो अच्छे से, ठीक है। ये हो गई दो चीज़ें। अगले पॉइंट पर चलता हूँ, आपको ऑर्गेनाइज रहना पड़ेगा। इसका क्लियर मतलब क्या है, ऑर्गेनाइज कैसे रहना पड़ेगा, क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, कि अपने आसपास के इन्वायरमेंट को साफ रखो, अपने फोल्डर्स को डिजिटली भी साफ रखो, फोल्डर्स फिजिकल प्लस डिजिटल, इन सबको साफ रखो, एंड जहां बैठ रहे हो उस जगह को साफ रखो, अपने आप को साफ रखो, सही खाना खाओ, इस सब चीज़ों से आप रहोगे ऑर्गेनाइज्ड, ठीक। स्टे मोटिवेटेड। अब आप क्या बात कर सकते हो, अपने मेंटर्स से बात कर सकते हो, ये आपके टीचर हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, ये आपका कोई सीनियर हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है ये कौन है, ये आपके टीचर्स हो सकते हैं, तो आपका मेंटर कौन है ये उसके ऊपर डिपेंड करता है, बट आपको मोटिवेशन यहीं से आएगा। ये तो हो गया एक्सटर्नल सोर्स ऑफ मोटिवेशन। असली मोटिवेशन आता है अंदर से, अंदर से, दैट इज सेल्फ मोटिवेशन. ये आपको कहाँ से लाना है, ये कैसे आएगा, ये आपको आएगा जब आप अगेन अपनी प्रोज एंड कॉन्स वाली शीट देखोगे। वो शीट बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हर एक आदमी के लिए जो कि किसी न किसी एग्जाम की तैयारी करने की सोच रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं break the task into smaller steps. अगर आपको 20 दिन का बैकलॉग कवर करना है, 20 डेज का बैकलॉग अगर आपके पास है, ठीक है, 20 दिन का बैकलॉग है जो कि आपको कवर करना है, क्या आप एक ही दिन में टारगेट कर दोगे कि मेरा डे वन जो है उसमें सब कुछ हो जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होता। आप एक दिन में इसको कवर नहीं कर सकते हो। जब आप चलते हो कि मैं डे वन को एक चीज़ कवर करूंगा, डे टू को दूसरी चीज़ कवर करूंगा, डे थ्री को तीसरी चीज़ कवर करूंगा, ऐसे करते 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 या तो एक दिन में दो कवर करो या एक दिन में एक कवर करो, या तो आपका बैकलॉग 20 दिन में खत्म हो जाएगा या तो आपका बैकलॉग 10 दिन में खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर एक ही दिन में करने की सोचोगे तो आपको फिर उसको प्रोक्रेस्टिनेट कर दोगे, आप उसको क्या करोगे, आलस के चक्कर में आगे धकेल दोगे। दैट इज नॉट समथिंग जो कि आपको हेल्प करेगा अल्टीमेटली। इसीलिए कि अगर आप छोटे छोटे पीसेस में इसको डिवाइड करते हो तो ज़्यादा ईजी रहता है। अब आपको ब्रेक लेना इंपॉर्टेंट है। अगर मैं 60 मिनट पढ़ाई कर रहा हूँ, 60 मिनट्स की पढ़ाई।
तो मैं 10 मिनट का ब्रेक डिजर्व करता हूँ हर एक स्लॉट के बाद। ये प्रॉपर टेक्निक है। अब ये पढ़ाई अगर मैंने ऑनलाइन करी तो मैं ब्रेक लूँगा ऑफलाइन, मतलब मैं स्क्रीन से साइड में हट जाऊंगा। कोई भी ब्रेक होता है, this shall be your no screen break. आप बाहर घूम के आ सकते हो, मम्मी पापा से बात कर सकते हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ब्रेक में कभी भी स्क्रीन्स नहीं आ सकती। स्क्रीन्स आएंगी at the end of your day, your social media, your entire distraction, हमेशा आपके ब्रेक में कभी नहीं आ सकता ये, ठीक है, that is very clear. अगला पॉइंट अपना है स्टे एक्टिव। आप कुछ भी वर्कआउट कर सकते हो, वर्कआउट करिए, आप कुछ भी फिजिकल एक्टिविटी करिए, आप रनिंग करिए, रन करो, जॉग करो, वॉक करो। बट आपको लगता है कि शायद फिजिकल एक्टिविटी करने के बाद आदमी थक जाता है तो और ज़्यादा आलस आएगा, बट नहीं, यहाँ से आपकी बॉडी में कुछ केमिकल्स रिलीज़ होते हैं जो कि आपको अगेन एक्टिव बनाएंगे, इसलिए ये वाला पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब अगला point, stay connected with peers. आपके जो दोस्त हैं इनसे आपको कनेक्टेड रहना है, एकदम बाहर मत निकलो दुनिया से। तो make friends, follow friendship and enjoy the friendship. तो ये तीन चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है कनेक्टेड विद द पीयर्स के वाले पॉइंट पर, ठीक है। तो ये जो हो जाता है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हर उस बच्चे के लिए जो चाहता है कि उसको आलस से थोड़ा दूर निकाला जाए, शाम को क्रिकेट खेले आए किसी के साथ जाकर। सेल्फ केयर आपको प्रैक्टिस करनी है, इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें आप मेडिटेट कर सकते हो, मेडिटेशन, इसमें आप ढंग से सो सकते हो, इसमें आप अच्छा खाना खा सकते हो, eat food which is good, okay. तो यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें जो कि सेल्फ केयर में आती हैं। एंड रिवॉर्ड योरसेल्फ। अगर आप कोई टारगेट अचीव करते हो तो अगर आपने बोला कि मैं जब तक एक मॉक टेस्ट में 60 से ऊपर नंबर नहीं ले आता मैं समोसा नहीं खाऊंगा, ये आपका टारगेट है। आप समोसा खाने के लिए ड्राइव हो रहा हो, चाहे नंबर लाने के लिए ड्राइव हो रहा हो, मैं कुछ नहीं जानता, तुम कुछ नहीं जानते, तुम्हें नंबर लाना पड़ेगा। जब तक नंबर नहीं तब तक तुम्हारी ज़िंदगी में समोसा नहीं। ये है एक पॉलिसी। जब तक मैं दिन के 10 घंटे ना पढ़ लूँ तब तक मैं छोले भटूरे नहीं खाऊंगा।
तो मत खाओ। किसी की शादी, किसी की पार्टी, तुम तुमने कसम खा रखी छोले भटूरा ना खाने की तो ना खाओ, ठीक है। ये चीज़ हो जाती है जो कि आप प्रैक्टिस कर सकते हो अपनी डेली लाइफ में। एंड यहाँ से आपका जो laziness है हम उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। एक प्राइमरी फैक्टर laziness का आपका खाना होता है, तो आप दिन में क्या अंदर ले रहे हो बॉडी के, क्या खा रहे हो, that is something very important. जितना ज़्यादा पानी पियोगे, जितना ज़्यादा खाना कम खाओगे, मतलब lower food intake and more water intake, तो वॉशरूम तो थोड़ा जाना पड़ेगा उसके बाद, बट पानी से आप जनरली ज़्यादा एनर्जाइज रहते हो पूरे दिन भर। तो that was it for this particular video. I hope सबको बहुत अच्छा लगा हो। कुछ भी कमेंट है आपका नीचे ज़रूर छोड़ के जाइए ताकि मुझे पता लगे कि इससे आप क्या चाहते हो वीडियो के बाद। Okay, that was it, thank you so much.